नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन लाइफ मैं स्तावर कर नहीं हूँ मैं गांधी हूँ और गांधी कभी किसी से माफी नहीं मांगते ये शब्द है राहूल गांधी के जब राहूल गांधी पहली बार प्रेस कॉंट्रेंस करके सामने आए तो अपनी सांसिधी खत्म होने पर केंद्र सरकार पर तगड़ा हमला किया लेकिन इसके बाद केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर सामने आए अनुराग ठाकुर ने कॉंग्रेस नेता पर भी जम करके प्रहार किया है अनुराग ठाकुर का कहना है कि राहुल गांधी सपने में भी कभी वीर सावरकर नहीं हो सकती क्योंकि वीर सावरकर का नाम धैर ये द्रण संकल्प भारत के लिए कटर देश भगती है अनुराक ठाकों ने ये भी कहा कि वेर सावरकर ने ना तो साल में छे महीने विदेश में छुटियां बिताई है और ना ही उन्होंने विदेशी शक्तियों से खस्तशेप की मांग की है सावरकर जब इंग्लेंड गए तो उन्होंने भारत माता की कुलामी से मुक्त करने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध का बिगुल फूग दिया और साथ ही फंदे से पहले भगत सिंग जिसको दो-दो किताब से अपनी डायरी में नोट्स बना रहे थी उन सावरकर क का अपमान कोई ना समझ ही कर सकता है उन्होंने आगे कहा कि सावरकर ने यह इज़त ऐसे नहीं कमाई उस दौर में जितने भी बड़े नेता थे सावरकर की देशभक्ति और साहस के आगे नतमस्तक थे यहां तक कि कॉंग्रिस ने भी 1923 में काकी नाडा अधिवेशन में वी के साथ अनुराग ठाकुर राहुल गांधी पर बरसे अब देखना यह होगा कि राहुल गांधी इसका कैसे जवाब देते हैं फिलहाल आपको वता दे कि इस पूरे मामले में जिस तरीके से शानसदी खत्म राहुल गांधी की की गई है उस पर कई सवाल खड़े होते हैं करीबन 28 से 27 दिन का समय है जब एक बार फिर से वो हाई कोट या सुप्रीम कोट का रुख कर सकते हैं ये पूरा फैसला जो है वो बदल सकता है ऐसे में क्या जल्दबाजी नहीं की गई है राहूल गांधी की सांसदी खत्म करने को लेकर अगर ये पूरा बयान ये पूरा फैस से दीको निरास्त करने की लिए